नौन स्टॉप एंटर्टेन्मेंट के लिए सब्सक्राइब करें शिमारू चानल्स नौन स्टॉप एंटर्टेन्मेंट के लिए सब्सक्राइब करें शिमारू चानल्स नौन स्टॉप एंटर्टेन्मेंट करें शिमारू चानल्स नौन स्टॉप एंटर्टेन्मेंट करें शिमारू चानल्स नौन स्टॉप एंटर्टेन्मेंट करें शिमारू नौन स्टॉप एंटर्टेन्मेंट करें शिमारू नौन स्टॉप एंटर्टेन्मेंट करें शिमारू झालता झालता चानल्स जैसा कि आप देख सकते हैं लोकों की भीड़ बड़ी बेसबरी से अपने चहिते सूपरस्टाफ समीर खान का इंतजार कर रही है जी हाँ, आज की रात समीर खान की जीवनी पर लिखी गई किताब The Biography of an Actor रिलीज हो रही है लीजिए, वो आगय है The Greatest Action Hero, The Superstar, समीर खान The Greatest benefits भाई और बेहनु, जब आबाजी ने मेरी जीवनी लिखने की इच्छा प्रकट की, तो मुझे बहुत शरम आई, मैं एक छोटे से शहर का मामूली साथ नहीं हूँ, लेकिन आबाजी का आगर था कि मेरी जीवनी पढ़कर नई पीड़ी को बहुत प्रेरना मिलेगी, इसलिए मैं मना नहीं कर पाए, इसका पूरा शरे आबाजी को है, मेरे पिता जी अकसर बिमार रा करते थे, और घर की आर्थिक स्तिती भी ठीक नहीं थी, मुझे पढ़ने का बहुत शौक था, और घर में बिजली भी नहीं थी, मैं रात रात भर सड़क के किनारे लैंपोस्ट के न मेरे पास, वहीं घर के पास इसमाइल चाचा की चाय की दुकान थी, वहां जूटी प्लेटे दोलिया करता था और पैसे कमा लिया करता था, सुनने में आप लोगों को ये सब बहुत फिल्मी लग रहा होगा, लेकिन यही मेरी जिंदगी का सच है, आपने जीमन में इतनी त आपने मुसे जो कहा, आपकी तकलीफें, लैंपोस्ट की बातें, वो सब जूट, तो सच क्या है, सच वो चेक है, जो आपको मिला, चेस, आपको मुझा मुझा है, रछओ आपको, तैक्स भ्रोन ये, अरे, तेरी फिल्म को अपका है, अरे तेरी फिल्म को तेजर हो पह पहा पहां है, क्या है, अमेजिंगि यार, क्या परफॉम्स किये तुमने, चागया तूसरा, देश्मांट जी, आट चिव, आज प्रोडे साला, बायोगरफी में सब जूट लिखा, जूट लिखा, आदमी खराब, एक्टर उससे भी खराब, इसकी नई फिल्म का टीजर देखा मैंने, तो शो नहीं चलने वाला, एक आदमी नहीं जाने वाला थेटर में, इसका तो पैकप है, पैकप है, सुना पहले शो के में बड़िव इसकारि, सुना काम की बात करो ना, काम? अबरार साब, साब आपके साथ मूझिकल बनाया है? मैं चाहती हूँ कि आप मुझे असमें हरोईन का डे दे दे, तुम चो कर सकती हूँ वो बताओ, क्या क्या बहो लेती? बहुत सारे डांस टाइप साते सर समझे भरतना ट्याम कुच्ची पूडी ओडिसी सब कुछ आता है सर समय बेस्टन डांसे भी बहुत अची कर लेती हूं आप से बात करेंगे तो यह रोल मुझे जरूर दे देंगे लेकिन अची सब्सक्राइब प्रट में अचीजै को को सर प्रीज सर, हाथ उख्लो, हाथ उख्लो सच यह है कि आपका क्लाइल हाथ पैसे बारा है जो आप जैसा बड़ा वखी हायल कर सकता है कवाएं खरीग दिलता है तबूर बटाता है और सच यह है कि आपने इसी बाफ का फाइदा हुए तुम अच्छा आगे बढ़ रहे हो और सच यह है कि इस बाफ और नाहिल काफी के दिमेदार हम वकीर है तुम होगे तुम, मैं नहीं अगर इस लडाएं में तुम मेरा मुकादला नहीं कर पाए तुम मैं क्या कर सकता हूँ यही तो, यही तो मैं कहरा चाथा हूँ सर कि क्या है अदालत दो वकीरों की बीच मुकाबले का उनके दाव पर दिखाने का अखारा भड़ है और कुछ नहीं हमने एक काला कोट पहनते वद कसम खाई थी सर कि हम सच का साथ देगे, लोगों को इंसाथ देगे यही तो, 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 यही क्या हो समिल जी नाइस नाइस वही नाइस वही गुट वर्क तुशार जॉब थांक यू सर अगला सीन देख लेते आप नो बहुत अच्छा काम किया है हरे मैं तो ठीक हूं तुशार ने क्या काम किया है मांक माय वर्ट इस फिल्म से तुम निकल जाओगे थांक यू अगें सर अब बाइस ओंक बाइस और अब अब कोई काम टेक से अब और स्टी लेगे ने फिल्म हम अच्छी है बहुत अच्छी है थुशार कर रोल तो बहुत अच्छा है चाय हुआ पूरी बिक्चर में आपने अपने अगली पिक्चर का एरो खड़ा कर दिया अ कैसी कारें आप सर हमारी अगली फिल्म में तो आप काम कर रहे हैं अमने डिस्टीबूटर से पैसे भी ले लिये आओम डिया सर तुशार अच्छा लड़का है अच्छा काम करता है आब अपने अंचली पिक्चर बनाएं क्यों ना रहा है अब उसी के साथ पिक्चर बना य स्क्रिप्ट के हिसाब से तो अज़िए अज़िक तैसी में और मेरी डिरेक्शन का चाहिए अब आप वही करेंगे जो कि मैं कहुंगा तो अब आप वही करेंगे जो हीरो कहेंगा अब आप श्मीर जी समीर बेटे अरे दादा अप कभाई यही कुछ एक डेड़ गंटा हुआ एक डेड़ गंटा हुआ एक डेड़ गंटा हुग अगया चिसिन अरायन तुमने मुझे बताया नहीं आप अरे सॉरी वहापना शड़ाप जानते हो यह कौन है इतने सीनियर डरे मेरे साथ चली आई दादा आपने मुझे बुला लिया होता हुखम कीचे एक साल पहले मेने एक स्क्रिप्ट दिया था पढ़ा होगा आपने शायद हाँ दादा हाँ मेरी बीच साल की तपस्या है उस पे बेस करके मैं फिल्म बनाना चाहता हूँ इल बी वेरी गुड फिल् दो पोती हैं जाते जाते मैं के लिए कुछ कर जाना चाहता हूँ दादा कब शुरू करना चाहते हैं जब आप कहीं नारायन सर देड़ साल तक तो विबरो जैन्वरी फेबुरी मार्च ठीक अपके लिए हाँ था था तो फिनिश मैंने का ताना जल्दी करनी पड़ेगी आ तो हैं प्रखेड़ में लाज़ फिल्म पर दादा आप यह सब फोड़िए और नाक्षिन बोलिये आक्षिन जाने लेकिन वह डिशूं डिशूं के अलाद महां से हटे तो मैं समीर जी समीर जी हटेंगे फिल्में बात करता हूं जाओ तुम जाओ सरजी चोपणा साब जय्श हलो सर्थ तैंक यूत तैंक यू सर नहीं सर अरे सर पैसे जो आप दे डिड्ट जो आप ले जान फैब मार्च ढांश थीगह सर में आथा जान फैब माच जान फैब मार्च छोपणा साब के शाज स्वूटिंग करें तो सर जी आमना आनत पाप को उनकी सुटिंगा गया हुआ तुमने सीरिस्ली उनको डेट दी अरे सब्सक्राइब इतना रियल एक्टिंग करते हैं न मैं भी दोखा आगा जाता हूं आप यागे बता जी कि अबानन बाभू आएंगे तो क्या बोलें उनको तो छे मैंने बाद की डेट देत रहा हुआ तो थेंक्यू कुर्सी दो इनको कुर्सी दो इनको वाट आएंगे उसका जो पूरा जो जिस तरीके से हम लोग करने चाहा है तो अब बात करोगे ना मेरे बारे में अब यह क्या टाइम पास चल रहा है मैं तवाइफ हूँ एक गंते से शॉट लगा के वहाँ पर मुझरा कर रहा हूं और आई नहीं रहा है अब दस मिनिट, दस मिनिट, दस मिनिट, का है का दस मिनिट? अरे प्रोडूसर बिचारा इंटर्स भर-बर के फिल्म से इंटर्स क लिटाना पड़े का लिए रहा है अरे शुट अरे श्री वासथ जी कभाई चार गूंटे से बैठाओ नहीं हाँ आइए कॉस्चुमसर आप मेरी स्क्रिप्ट सुनले तो जिए निका स्क्रिप्त लत्क लेकिंगेंगें लेकिन अ सार दिन चका चक बहलु चाप काला दंत मंजन मेरा फेवरिट अब जिन्वेगी में कोई दंत मंजन इस्तिमाल क्या है समीर तुम्हें क्या लगता है स्टार्स जो प्रोड़क्ट इंडॉस करते हैं उसे यूज भी करते हैं वो स्टार ने तो वो तेल सुंगा भी नहीं होगा जैसे वो बेचता है क्या ठंडा क्या कूल साहब बाबा और मेडम आपका इंतिजार करके चले गए आंसरिंग मर्शीन में उनका मैसेज है रोहित को बड़ी उमीद थी कि तुम उसके स्कूल फंक्शन में साथ आओगे इंतिजार करता रहा पहली बार स्टेज पर जा रहा है वक्त में ले तो ज़रूर फोन कर लेना अलो रोहित से बात करो हलो पापा हाँ रोहित बेटा सारी बेटा में लेट हो गया बहुत अच्छी पेंटिंग मनाई तुमने पापा को बिलकुल सूपरमैन मना दिया हाँ पिटा अच्छा परफॉरमंस दे ना हाँ पापा ओके माई सूपर बॉइ लव यू अलो गापाँ जादिए आई सवीर, इम सो ग्लाद यू मेड़िए हाँ कुड आ मिस्योर पार्टी बट इम स्टिल कन्फूज अबाओ धी ओकेजिन आपकी गल्फण ने पांच किलो बेट लूज किया या आपकी बिल्ली की शादी है ना गुजर हुए पल की बात कर ना आने वाले कर की सोच बुला के तु सारे जहां को इस बल की सोच इस बल की सोच इस बल की सोच प्र किस बल की सोच हाँ अग्ड़व प्रकॉड़ अंग्राज ये बासकर लुटाज निस्के। हाँ अवग 9820142964 हाँ इस ने यूश बट कछकर हाँ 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 जो पाना है वो पाना है जो खोना है वो खोना है साथ चलिया हालाग कि अकल एग्जाम है लेकिन पिछले दो घंटे से या इंतिजार करी है कि हापका ओटोग्राफ ये बगेट नहीं जाएगी कि अने क्ैसमेटी है आप के अने कियो है आज करेंज हिर् angh जिघ आगेड देर अब थक्रम्ग मिलकर आपड़ काप्षा साफ सबी रलेव प्यूष्ञें मुझे अजिता साफ के यलाइंस मेन्स मिलें और फ्री मिलें happy जो आना है वो आएगा जो जाना है वो जाएगा काबरा ने प्यार से बुलाया तो हमें आना ही पर यद्यपी हम यहां सहज अनुभाव नहीं कर रहे हैं लंभा जोका हम आता है तो यसे रोख न पाएगा ना गुजरे हुए पह की बात करना हाई सर्थ किसमें आता हुए अप्राप साथ से हाँ सर्थ मुझरोफ मिल गया है सर्थ थैंकि सो मट सर्थ जिंदगी भरा भारी रूट कामे द्यान दो सुना है तेरी नई फिल्म के स्क्रिप बॉत अच्छी है माइंड बास्टिंग बोल यार् आता है तीन दिम्हें माल अंदर यह तो गेम चल रहा है हिट अंड रन एहओएएँ मिले को नाव्ट कर फट कर दो किए ठादो को बध्, गया है सट गविजब जम्हेप। जब प cauliflowerि जब गविज भीrd जब जब मेरा Byज जम्हें जब mínimo अप्टॉ कर दो, कर दो. इस वक्त में उस हॉल के बाहर खड़ी हूँ जहां कि कल रात एक पार्टी में रश्मी सहानी नामक एक लड़की की गोली मार कर हत्या कर दी गई इस पार्टी में शहर के जाने माने लोग मौजुद थे और कुछ फिल्मी हस्तियां भी मैं किसी रश्मी सहानी को नहीं जानता है मैंने कुछ नहीं देखा हाँ अगर मैं वहाँ होता तो साले खुनियों को वहीं तपोच लेता मैंने कुछ नहीं देखा I really don't know ऐसा नहीं मतब हम फिल्म वाले कॉपरेट नहीं करते काबरा साब के प्रेमागर के कारण हम पार्टी में तो गए लेकिन कुछ ही क्षण बाद हम वहाँ से निकल पड़े इश्वर उसके आत्मा को शांती दे इसलिए कुछ करना नहीं चाहती मगर दिखाना भी है कि कुछ कर रहे हैं इसलिए सबसे आसान है बुला लो फिल्मिस्टा को शारुखान संबंड सल्मान खान कॉष्टन पबले खोश चार दिन के बाद कोई नहीं अकांड पुरान अकांड कारपेड की नीचे करेक्ट बुला दादा दो दिन पेले एक कमिश्टन आफिस होके आया है और कल इन की बारी है एरो कैसी रही पुलिस के साथ क्या कैसी रही मैं तो इस बारे में कुछ जानता नहीं ना कुछ देखा ना कुछ सुना मैं तो पार्टी से जल्दी जला गया था अच्छा? हाँ, समीर को बोल के गया था Anyway, guys, मेरे तो जीम का ताइम हो रहा है and I have to go Okay, thank you all much Bye, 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 enjoy yourself Bye, budu दादा मुझे किसीने बताया है कि ये आकरी तकता पार्टी में जूटा आतमी है प्रैक्टिकल आदमी ये प्रैक्टिकल यही क्यों देश के किसी भी बड़ आइकॉन को ले लो कितना भी बड़ा कांड हो चुप रहता है जितना चुप उतना बड़ा आइकॉन आजकल के समाने में ज्यादा बोलने का नीज शाना नी बनने का सही बात है दादा अपने आमेर्खान कोई ले लो मुश्किल से पांच मिनिट बैटे होंगे वो नर्माद बचाओं दोलो में ले चारे के पोस्टर फार दिये पुतला जला दिये गुजराट टेल ट्री बंद हो गई क्या मुक्रेसी हमारे देशों कुछ भी हो सकता है दादा देश का तो मालम ने बिड़ो मगर करोडों में दो चार हैं जो के नाम और शौरत हासिल करता है वो भी बहुत संगर्श के बाद उसे किसी चीज के लिए दाव पे लगा देना या खो देना समझदारी नहीं है नो गुडबु सर रश्मी सानी मर्र केस की बैल में आप क्या जानते हैं मैं पहले भी कह चुका हूँ के मेरे सामने कुछ नहीं वा मैं तो पार्टी से निकल गया था जी हां आपने कहा था आप पार्टी से साड़े देस बजे निकल गय थे मगर सिक्रिटी रजिसर के हिसाब से आपकी गाड़ी वहां से साड़े गयारा बजे निकली और खून सवा गयारा बजे हुआ मैंने कब कहा के मैं अपनी गाड़ी से गया काबरा साब ने नहीं गाड़ी ली थी, वो मुझे ड्राइपर ले गए, फिर उनोंने मुझे घर छोड़ दिया आप चाहे तो काबरा साब से पूछ सकते हैं नहीं, नहीं, इसकी कोई ज़रूत नहीं है क्या आप इने जानते हैं यह वोई लड़की है जिसका खून हुआ था चैनल्स में और पेपर्स में देखा है क्या इनसे पार्टी में मुलाकात होई थी I don't think so, अगर मिला होता तो ज़रूर याद रहता नाइस फेस इनने पैचानते हैं आप I'm sorry यह रश्मी की चोटी बेन रितु साहनी है इनका कहना है यह दोनों बेने आप से पार्टी में मिली थी और आपने इने आटोग्राफ भी दिया था Is it so? Maybe इसतिने लोग पार्टी में मिलते कितने लोग आटोग्राफ लेते हैं हम तो कागस कलम और हाथ ही देखते हैं कई बार शकल देखे नहीं पाते Very sorry to hear about your system Anything else sir? No nothing, thanks Thank you कब तक चुप रहोगे आप लोग्राफ शुन के खिलाफ आवास यूनी उठाते अगर जीना चाहते हो तो हिम्मत करनी ही पड़ेगी Cut, cut, cut क्या हुआ? टायलोग गलत बोला आपने क्या बोला मैंने? आपने बोला अगर जीना चाहते हो तो तो? आपको बोलना चाहिए था इंसान के तरह जीना चाहते हो तो अरे, come on, यार, एक ही तो मतलब है, एक ही तो बात है दोनों की नहीं, एक ही बात नहीं है, बेटा जो सच्चे हैं, वोही इंसान होते हैं और वोही सर उठा कर जीते हैं बाकी तो सब यूही जीते हैं, किड़े मकोडों की तरह किस दुनिया में जी रहें आप लोग या हर आजमी की कोई ना कोई मजबूरी होती है हर कोई किसी ना किसी समझाते कि साथ जीता है स्टूपड, प्राक्टिकल सोचिए, प्राक्टिकल लिखिए सर, सर जी जो दुनिया की सबसे बड़ी अदालत है और वो है इंसान का अपना जमीर और एक दिन आपको भी इस अदालत के सामने पेश होना है ये सब किताबी बाते हैं जै सोरी, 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 सोरी एक बार और और वो है इंसान का अपना जमीर और एक दिन आपको भी इस अदालत के सामने पेश होना है यो… ये सब कि तदब। चीज़ लिए हर्ट मेर नहीं के प नमस्ते बेटो बेटो तेको रतू मैं जानता हूं तुम मुझसे नराज हो क्योंकि मैंने पुलिस के सामने जूट बोला यकिन मानो अगर मैं सच भी बोलता तब भी कोई फाइदा नहीं होता बहुत बड़े लोग इस गेस में इन्वाल्ट हैं पुलिस पे कुछ नहीं करेगी तो क्या जिनोंने मेरी दीदी को मारा है उन्हें कुछ नहीं होगा आप कुछ नहीं करेंगे मैं क्या कर सकता हूं यह जिन्दगी है कोई फिल्म नहीं जहां पर हीरो अकेला गुनेगारों से लड़कर उन्हें सजा दिला सकता है देखो प्लीज डोंट मिसंडिस्टैंड मी दसलाक रुपए तुम रखलो बाकी सारी बाते बूल जाओ कुछ होगा नहीं तुम बस अपनी अपनी पड़ाई पर ध्यान दो करियर बढ़ाओ मा का खयाल रखो इसी में तुम्हारी बेहन की आत्मा को शांती मिलेगी अब अपनी आत्मा की शांती के बारे में सोची तुम्हारी बारे में तुम्हारी बारे में तुम्हारी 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 बन्र पारकोध का। प्रीजू का स्वरीज वीय ओपुर्न काठाइ वित्स अप्रिद प्रशल अज़िए अगर प्रश्वीं का रखर्शा प्रीजूमारी दीशनी यह च्मात ट能ळूक Katta कैस्थि welding इंतर वित्स अप्रत嘛 that Le Pan यह थोग्षिजज आत कर अंपने व्हार झाहिए डिसाल क्वार्टिए्टिस्ट औिस्तावीर जब जिसादीचे एक सहुन्सटा़ी ये कौन है, ये कौन है जिसने मुझे बॉना बना दिया, मैं सच कह रहा हूँ, ये मैंने, सिर्फ हमारी शकले मिलती है, जो बात इसमें, मुझ मेंने, इसके कई नाम हैं, कई रूप हैं, बहुत सारे कारनामे करता है ये, और मैं, मैं कुछ नहीं कर सकता है, मेरा ख्याल है कि ये अवार्ड इसका है, जो मुझे दिया जा रहा है, ये मैंने, तो फिर मैं कौन हूँ, मुझे ये सोचना पड़ेगा, थैंक यू, आज बेज़ दू, बिल्ली बेज़ दू, आदमी को बताकर बिल्ली बेज़ दू, देल एकदम साउंड होगी, पेमेंट इन पाउंड होगी, सर, यू और सेलिंग राष्ट, अरे पिये, राष्ट्र हमारी संपत्ती है, और अपनी संपत्ती को बेजने में क्या आपत्ती है? तो देखो, देश का देटा, अरे मूझ से भी खाता, और कान से खाता, इसका यहां भी खाता, इसका वहां भी खाता, जगार, दोव में सूखा है, हमाल बाल बचा भूखा है बाई बाब, हम घास खाकर जिंदा है और हम इस पर शर्मिन्दा है घास तो राना परताब खाते थे, तभी तो महराना कहलाते थे सुखार, दोव अपनी घास खाकर मर गए हाँ, घास खराब क्वालिटी की रही होगी, हम बॉल बैंक जाएंगे, वहाँ से लेटस घास लेकर आएंगे, जगा जगा घास डॉनल्ड और घास हट खुलवाएंगे कमीशन में कम से कम सौ करोड गमाएंगे और नेतागिरी की परंपरा नहीं भाएंगे सरकार, सड़ते भौक खराब हैं, जगा जगा घड़े हैं सरकार, कल किसना की बीवी को अस्पताल ले जा रहे थे, रास्ते में ही बच्चा हो गया ये तो अच्छा हो गया, अस्पताल तक ले जाता, तो हजारों का खर्चा आता हमने सड़क पर बच्चा करवाया, पबलिक का पैसा बचाया सरकार, घर घर में अंधेरा है, बिजली नहीं है, आपने तो कहा था, रामराज जुलाएंगे लाए तो, रामराज में बिजली कहा थी ये थे, बाती थी, तुम भी दिये जला, और खुशिया मनाओ बस, बहुत हो गया, खुशिया मनाओ, जगा जगा पर आतंग है, बेरोजगारी है, सीता को चिकन गुनिया और गीता डेंगू की मारी है अच्छा, अब हम आप लोगों के दुखों को लेकर फॉरर अपरोट जाएंगे दोलो हालतों से माल पर दोर कर लाएंगे, बुश और बिल गेट को यहाँ पर बुलाएंगे और अपने यहाँ की भूकी नंगी जंता दिखाएंगे और हमारे दुखों को कैश करवाएंगे, अपने और अपने रिष्टेदारों के घर पर वाएंगे शान शान इस देश में तो गौतम और गांधी का नाम है यहां क्रोध और हिंसा का क्या काम है बहुत हो गई ताथागिरी अब हला बोल अब हला बोल हला बोल हला बोल अब आसो खपी जल भासकर जल बैठ वहां लाओ जी गर्मा गर्म पकोड़े जी शुक्ड़िया अब अच्चो तुम लोग भी आजाओ पकोड़े खाओ अब आल्डिंग बांदकार होई चल पहले इतरा के पकोड़े खाओ चोटू इतरा सबकोड़े दे अब उत्तर मुझे चाहिते देना सिद्धू सहाब आपने नाटक में जो मुद्दा उठाया है वाप पहले पकोड़ा तो उठाओ जी मुद्दे की बाद बाद में उठा लेंगे अहां था भई तू आपने ये किताबे लाने बेजा था ओ हां ये इस फाक है जी इसे फिल्मों का बड़ा शौ होता है और उस चूट को लोगों के सामने सच बनाना एक एक्टर का कमाल है और यह कमाल तूने आज कर दिखाया पुतर है बहुत अच्छी एक्टिंगी है पुतर है यह ले तेरा इनाम है मेरी जिंदगी का पहला है नाम है मेरा भी पहला ही था पुतर मेरी एक्टिंग से खुश होके वो जेलर आचारे साब ने दिया था मुझे इसकी इस्दत रखना पुतर सिद्धू जी क्या यह सच है कि आप कभी खतरनाक डाकू हुआ करते थे और आपके सर पर दो लाख रूपे का इनाम रखा हुआ था देखो जी अब तो मेरे सर पर बाल भी नहीं है बले बात सच जी सिद्धू जी फिर यह आक्टिंग नाटक यह सब कैसे शुरू हुआ बस नाटक से शुरू हुआ था जी वह कैसे एक बार सबलगड के इलाके में हम लोग डाका डालके निकल रहे थे पुलिश के साथ जबरतस अंकाउंटर हुआ अपासी में वहाँ पे एक नाटक कंपनी लगी हुई थी नाटक भी चल रहा था हजारों की भीड थी वहाँ पे तो हम लोग छुपने के लिए उस भीड में घुज गये और नाटक को देखने लगे नाटक का नाम था सत्यवादी राजा हरीश चंद्र हरीश चंद्र फिर पतने जी मुझे क्या हुआ है मैं नाटक देखता जा रहा था और रोता जा रहा था देखता जा रहा था और रोता जा रहा था एक अदमी सच के लिए इस हद तक जा सकता है इतनी बड़े कुर्बानिया दे सकता है प्राणन प्यारी तारा हमारी रे हमसे जुदा अब होती है राज गया मेरा ताज गया राज गया मेरा ताज गया अब स्त्री बालक भी चुटते बस जी ऐसा दिल भटा के उसी वक्त तैकर लिया खून खराबा बंद हस हत्यार डाल दिये सिरेंडर कर दिया और चेल चला गया और वहीं पर नाटक शुरू हुआ और बार नक लएक बाद आज तक जा रही ये तो क्या आपकी रोजी रोटी अब यही है ना जी ना रोजी रोटी के लिए तो हमारा एक गराज है नाटक तो हम शौक के लिए करते हैं या हमारे आस पास जो कुछ गलत खट रहा है उसके खिलाफ हल्ला बोलने के लिये पाप आरे पीछे जाज़े को जदी बतारें अच्छा सीक्रेट मेसेज बख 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 अरफूट करफल बे मेरी फिलेगा इसका मतला वो बदमाज तुझे बोटल में मिलेगा नहीं पाप आप गलत समझ आए मैं सब सही समझता हूँ बहुत बेवकुब बनाया उसने मुझे तु इधर अपनी पुजा करस्निया मैं उधर उसकी पुजा करता हूँ पापा पापा सुनिये तो क्या हुआ चौहन साँ अभी चब अश्वाग को पापा के गुस्टे से बचाना भगवान प्लीज तुम यहाँ तेरे बाप ने सैटलाइट कैमरे से नज़र रखिया मुझ पर कहीं भी पहुच जाता है इसलिए गुड़ो के हाथ गलत मेसेज बिजवाया ताकि वो उधर और में इधर लेकिन ऐसी भी क्या जल्दी थी बहुत ही कुछ ऐसी थी यह देखो सेदू साम ने एनाम दिया मेरी आक्टिंग से खुश कर बहुत अच्छी है अधांईो और ये यह तुम्हारे लिए बहुत संदर है चांदी किये है अगली बार सोने के होगी होगी बेटा होगी सोने के होगी पर चोरी के होगी पापा जुप जुप। चुप। लुछे लफं गया निकम मय है। मुझे वहाँ भेज बेजकर। यहाँ से मिल रहा है। पापा तुप। तू बॉल बेटी। पापा हम दोनों इक दूसरे से.. जानता हूँ बेटी। जानता हूँ। दो साल से जानता हूँ। तुम दोना एक दुसर से प्यार करते हो, देख बैटी, मुझे इसके जात धर्म से कभी कोई इतरा नी रहा, और कोई धंका काम तो करे, तुझे शादी के बाद रखे का कैसे बैटी, कर रहा हूं ना, काम कर रहा हूं ना, मैं बंबई जा रहा हूं हीरो बनने, अरे मुझे मत पता नी कहा चला गया, अश्वा, तुम पैसे निकाल लिए, उसे क्यों कोश रहो, वो पैसे तो मैंने निकाले थे, ए जोट मत बलो, तुम पैसे निकालती हो, तो रुपाय आटा ने छोड़ देती हो, ये पता तो पुरी जेव साफ कर देता है, पता है, बादार से शल के इसने तो मेरी नाक पड़ा दिया, हुआ क्या, वो ना क्या था, चवान साब मिलके बाजार में, कौन चवान साब, अरे सनेहा के पापा हा, बहुत कुस्तर में थे, उनके लाक मना करने पर भी, ये कंपक उनकी बेटी से छुप-चुपके मिलता है, अब उनका घुसा ठंड करने के लिए, मैं उन्हें एक रेश्टर्ण में जब रस्ती ले गिया, और बहुत सारी चीजों को ओडर दे दिया, कचावरी, समोसा, दई बड़े, हल्वा, स्पेशल चाल, अई बाबरे, जब बेल चुकाने का वक्ता है, तो देकता हूं मेरी जय में पैसे ही नहीं, या अल्ला, फिर क्या हुआ? फिर क्या है, बिचारा ने बेल चुका है, और बिना सबजी खरीदे, गर लोड़ गया, पता है, जाते जाते क्या क्या गया? क्या? कहने लगे आमान उल्ला साब, आज आपने साबित कर दिया, कि लोगों को उल्लू बनाने में, आप अश्पा को ल अबू, उनी फिल्मों की वज़े से तो मेरी जिंदगी बनने वाली है, ये देखिए, बंबई से लेटर आया है, मेरी अडिशिन का, तू बंबई नहीं जाएगा, बस, अम्मी, ना अम्मी जाएगी, ना अबबा जाएगा, नहीं खाली डबा जाएगा, तुम चाहलो जी, देखो अमान साब, बंदा खुद अच्छा रहे ना जी, तो लाइन कोई भी पुरी नहीं है, अब लोग होते हैं, पुरी जिंदगी निकल जाती है, पुदा यह नी चलता के लाइफ में करना क्या है, आपके बच्चे को तो बच्पन से येक्टिंगा शोक है, हीरो बनना जाता है, मेरे हिसाब से एक मौका तो इसे मिलना चाहिए, मेरा दिल नहीं मानता सिद्धू साब, अमान साब फिर तो पंजार अला के हमेशा की तरह फैसला करना पड़ेगा, सोच लेजे सिद्धू साब, आज कल फिर से कसरत करने लगा हूँ, पर फिर भी चांस तो लेना ह पड़ेगा, ऐसा, अच्छा मान साब, अगर तो मैं जीत गया, तो आप इसे बंबई जाने देंगे, और अगर मैं हार गया, तो आप इसे रोको के नहीं, चलिए ठीक, एक मिनिट, वासिद्धू साब, जिद भी आपकी पड़ भी आपकी, अच्छा चलिए ठीक है, अगर म हार गया, तो यह बंबई नहीं जाएगा, मन्जूर, जी, चलिए, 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 ओ देखा, तेरे अब्बू तो जो कितना चाहते हैं, जान बूच कर हार गये, ताके तो बंबई जा सके, वासिद्धू साब, आपका भी जवाब नहीं, चला, कले लग, बंबई जा, नाम कमा, अश्वाग, मुझे भी साथ ले, चलो ना बंबई, क्यों, तुम्हें भी स्टार बनना है, पापा ने मेरे लड़का ढूमना शुरू करती आए, इसलिए सोचा कि तुम्हारे साथ बंबई चलती है, पापा से कह देंगी कि तुम्हें अच्छी नौकरी मिल गई है वहाँ, फिर कुछी दिनों में उनका गुसा ठंडा हो जाएगा, सनिया, हसी मजाक में जूट बोलना और बात है, लेकिन मैं जिन्दिगी में जूट बोलकर कुछ भी हासल नहीं करना चाहता, एक बात पोछू, मुझ में और अपने आक्टिंग करियर में किसी एक को चुनना पड़ा, तो किसे चुनूँगे, मैं आक्टिंग कर चुनूँगा, मैं तुमसे जूट नहीं बोल सकता, अच्छा लगा तुमने सच बोला, लेकिन ये भी सच है कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूं और तुम्हें खोना नहीं चाहता, जा रहे हो तो कुछ बन कर लोटना, तब ही मुझे तुम पर कर्फ होगा, भले तुम मुझसे चंजाओ, मैं तुम्हें हास्मान की उचाईयों पर देखना चाहती हूं, गनपत राओ जी मेरी बात चुनिये, बस बस बहुत हो गया, ये ने, अरे क्या कर रहे गनपत राओ जी, ऐसा मत कीजिये, शे महिने से एक पैसा नहीं दिया, न खाने का, न रहने का, उससे पहले तु दिया तदा, इसलिए तो तेरा सामान वापस कर रहा हूं, अरे गनपत राओ जी, आगे भी दे दूगा, मुझे बहुत जल्दी काम मिलने वाला है, बड़े-बड़े डिरेक्टर ने बादा किया है, तो जा न, उन्ही का घर में जाके रहे, गनपत राओ जी, खुछ तो रहम कीजिए, मैं कहा जाओंगा, प्लीज, प्लीज, रहम कीजिए, एर एक मिनिट, करता हू रहम, तैंक्यू गनपत राओ जी, आपके बच्चे जीए, ये लॉज फाइफ सार होटल हो जाए, मैं उपर आओ, ये ले, मेरी दर से फ्री, जब भी तेरा मन करे हिरो बने का ना, तो इसे देख ले ना, चलतफा हो, तैंटर एक्टर के लिए मेरे मन में बहुत इज़त है, अश्वाग, और सिदु साफ के नाम से खूब परिचित हूँ, बहुत ही कमिटेड थेटर एक्टिविस्ट है, उनको बहुत से प्लेज दिखे हैं मैंने, उनके थेटर गूप में मैं काम करता हूँ, बस जो सीखा, उनके सीखा, इसे सीखा, यह एक्टर कौन है, सरिये मेरा दोस्त है, अर्विन, हाँ, इसी एक्टर की तलाश मुझे अपनी फिल्म के लिए, इसका परफॉर्मस देखा था मैं, फैंटास्टिक अक्टर, इसे कॉंटेट किया जा सकता है, बेटा अश्वाग, बड़ी मुश्किल से यह काम बनता नजर आ रहा है, अकर मैं उसे ढूड़ा हुगा, एक एक्टर को तुम पर पॉलेंट से ले करा है था, वो उससे भी दूर शिफ्ट हो गया है, सर, कोई प्राब्लम ने, जहां भी गया होगा, मैं जाओंगा, और उसे ले के आओंगा, तुम देख लेगा, हां सर, ना सर, मतला जाना हां सर, आना यह ट्रक जा रही जिए, बबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबब कि मुझे बड़े बर्दे पर देखें, बस एक मोखा मिल जाए, तो उसकी आत्मा को शांती मिल जाएगी. अच्छा, बॉबी, यह सर, बेटा, इनका जरा ओडिशन लो. ओके सर, थेंक्यू सर, थेंक्यू सर. मैं, मैं शब्दों में बयान नहीं कर सकता, मुझे पता था, जिन्दगी में जरूर कुछ न कुछ करेगा, बड़ा काबिल है. आज तो आप बहुत खुश होंगे, समीर खान लॉंच हो रहे हैं. समीर खान कौन? इस फिल्म का हीरो? मैं, मेरा बिटा अश्वाक बढ़ा लॉंच हो रहा है. अश्वाक? इस अमिर कान है? वो भी लॉंच हो रहा है, क्या? मेरा ही नाम है. तुमने अपना नाम बदल लिया? यह तेखो. तो प्रदूसर साब ने का कि अश्वाक पुरा नह लगता है. अरे, इतने बड़े इनकलाबी त्याजवाक उल्ला कान. और इसने अपना नाम बदल लिया? नाम फिर से बदलना होगा तुझी? तुम परिशान करो बेटीको. आज इसकी पहले पिक्चर का मूरत है. काम करने दो. चल बड़ा ज़ा. इसने अपना नाम बदलिया. पता नहीं आगे चल के का बदलेगा? आगे आगे बहुत नाम करेगा. आप कोन है? आपकोन है? आपकोन है? आपका सेकरेटरी. ममी, पपा. ना, आएम. मेरा सेकरेटरी? जी. एक मुँए. ममी को फूल दो या. ममी. कैमरा, स्टार यहां ख़ड़ा यार तुम. हाँ. सार, स्माइल प्लीज. उधर, ममी, पपा. बदाई हो. पापा. आपकी तुमा गई रहा. आपकी तुमा गई रहा. सुखी रहो. देखा चाहन साब. बन गया नहीरो. अभी दिल्ली दूर है, बेटा. फिल्म कंप्लीट होन फिर रिलीज होने दे, फिर चलने दे. हुम लुग यह बदाई देने आए है ना पापा. बदाई हो जी. बदाई हो. अच्छा-खुलस अच्छफा क सुखुल्लँ इश्फा उनुद्लिज रहे बदाई हो काण, नहीं है. नाम बदल के समीर फाण हो गया है. समीर हो या खम अरे नहीं गुरुजी मैं नहीं बदलूँगा मौरत चौडवाजादी, all the best अक्शन ये तेरा ताज नहीं, हमारी पगड़ी है ये सर के साथ ही उत्रेगी, ये सर का हिस्सा है आशु चलो, फिल्म शुरू हो गई है आशु मैंने तीन बार देखिए, सूपर हिटर हाउसफुल का बोर्ट बी लागए, प्लीज चलो दो देन बार देखिए, आशु, डोंट बी नर्वस, चलो ओडियंस रेक्शन देखते न, प्लीज डर लग रहा है, अपनी फिल्म देखने से तना क्यो घबरा रहे हो मैं तो यह नहीं देखिए, इसलिए मुझे लगा था कि इसका परना चाहसा है इखो, सब कैसे ध्यान से देख रहे हैं इसलिए मैं इसा बचाने की मोशिश कर रहा था लेकिन अप मुझे लगता है, इसका मर जाना ही अच्छा है स्क्रीन आउट फोकुस लग रहा है कम से कब इस लगवार से इसकी अवास पर दो जाएगी देखो ना, शायद प्रोजेक्शन का प्रोब्लम है तुम्हारी आंखे भीग गई है आओ, मालो, मालो उसे बढ़ो आगा दागो मालो, लेकर इसकी चीक की दूल्ज, आने वारी दस्लों को चेट से चीने नी देगे आओ, बढ़ो आगे, माड़ारो इसे कल को इसके मादे पर में किसी धरत के ठपा लग जाएगा और ये भी आपकी तरह, आपकी तरह सीरे में नफ्रक किया आगिये, हतियार उठाएगे आप लोगों की भीड़ में शामिल हो जाएगा इसे लिए इसका परचा नहीं अच्छा है मालो प्राउड जापकी луч क platform स inspraब औरै हाएगा सिर्षक ड़कित जार्पट जार्इब ये जात вокруг स्रोब नफोड़ स्रोब ये छिल्म करा работает समी जाफ़ कर प्रेवक सी बाइब आपको लब करता है प्रियार करता है आपको शादी करोगी मुद्जे अरे हीरो कुछ रहा है शादी करोगी रिशा कह दो प्रियार करता है रियार तेरा पानी देया, सानों भी सी है, लागे तेरा डानी देया जमूरे, उस्ताद, ये अपने बीवी के साथ इतना खूश क्यू है, ये दूसरा के उस्ताद, अब तो ये साबित हो चुका है कि ये सारे गवाद जुठे है, मिंटी चॉकलेट, खाओ भी, खिलाओ भी, हाहा, अगर मनोज आपका एक लौता बिटा है, तो मेरे लिए भी भा ये खून किया है, लेकिन मैं कहता हूँ कि मैंने इंसाफ किया है, ये अल्टिमेट रेजर व्लेड, कॉंकर, कुछ भी करूँगा अपने आपको बेच दूँगा, लेकिन मेरी बहन को भचा लीजे, डॉक्टर, मर जाएंगे भूगे, लेकिन जुकेंगे नहीं, एक और ला आपसे नाता तोड़ दोगा चोटे भाई को अंदर कर दिया इश्वर को प्रिये इश्वर चाप अगर बत्ती मुझे कुछ दिखाई नहीं देना कोई बत्ती मैं अंधा होगे मैं अंधा होगे डोक्टर तुम जैसे जानवरों के लिए दोई चका होती है चंगल या पिंचरा गेंडा मलजीरा गोली मैं डांस करूँगा रोमांस करूँगा शादी करूँगा लाचो आँचो बेटा ये भी तेरे दादा जी है वह इतना बड़ा हो गया जया रहा पुतर तेरे पापा सो रहा है के जाग गया है नहीं उठ गया है आरहा है आज कल तो दिन्राज शूटिंग चल रही है अमान साब बिजी रहना चीए आदमी को भाई साब इस तरब तश्रिफ लाइए नाश्ता तैयार है नाश्ता कहाँ जी मैं खाना भी खाना कर जाओंगा हमान साब को समय वगरा बनवाई है अरे अश मेरा बच्चा ये तिरे बेटा बेड़े ना अची बेटा इसे लग गया है बहुत दिनों बाद हमारी याद आई है ना पूरे हिंदोस्तान के टूर पे निकल गया था अपनी नाटक टोली को लेके छे महने के लिए दो साल के बाद लोट कर आया हूँ इतना वक्त लग गय देखो भई हमारे नाटकों भी अबजेक्शन तो पहले भी होते थे पर इस बार हमने नया रिकार्ड कायम किया है हर एक प्रांट में हमारे नाटक पे अबजेक्शन हुआ और हम अरेस्ट हुए कहीं दो हुफते के लिए कहीं दो महिने के लिए जाके जेल के अंदर आप वैसे के वैसे ही हैं बिलकुल नहीं बदले पुत्र वो इंसानी किया जो बदल जाए अच्छा गुरुजी लेट हो गया है शाम को थाले मिलते बात सुन पुत्तर तेरे साथे काम है आपैड़ दरा अरजेंटे थोड़ा आप गुजा के साथ लगाऊ है के लारस वाँ पे बेटा अपने कमरे में चूआ मिया भी आदियों चाओ लड़की के थाने गई तो से भागा दिया कोई और उनके खिलाव न लगा सके इसलिए उन लोगों ने उस लड़की को नंगा करके पूरे गाउं में कुमा दिया दूब दूब अरे अमां साथ जब मैंने सुना तो तिल में ऐसी आग लगी सौंवाय गुरूदी, अगर मैं पहले वाला सिद्धू होता ना तो और खेर जी हमारी कोशिशों से एफ आई यार तो दर्ज हो गया पर मामला ठप पड़ा हुआ है हमने भी ठान ली बाबे की दिया से लड़की को इंसाफ तो दिला के रहेंगे हम सड़क पे उतरेंगे और हला बोलेंगे मंतरा लेके सामने जाके नुक करनाटक करेंगे और तू तो आई या मारे साथ जी, मैं? तू इतना बड़ा स्टार है पुतर ये सारा मीडिया चैनल सब तेरे साथ चलते तू आ जाएगा तो अंगाम आ जाएगा फिर सरकार को इस केस को आगे बढ़ाना ही पड़ेगा इस महीने के आखर में दो जुन चाहिए तेरे बस नराण अरे कहा सर दो दिन परसों से आप अमेरिका जा रहे है एक महीने की शूटिंग के लिए नेक्स मन्त लोटते हुए थोड़े डिस्टेंस बे लंडन है वहाँ डे नाइट आपको फोटो शूट करना है उसके बाद जरा नीचे आईए साथ अफरिका संसिटी, डर्बन, एड शूटिंग है, डे नाइट उसमें से मैंने बहुत मुश्किल से समय निकाला है सार परिस के लिए जहां मित्तल साब के बेटे की शादी है वहाँ आपको आइटम सौंग आना है नेक्स नाइट दुबई में, सेख साब के बेटे को असलाम वालेकुम कहते हुए डिनर करना है तो यार तो में पूरी दुनिया मत को माहा, दो दिन देदे, बस इंपॉस्बल सर्ची भया श्वाग, इसको संझागा मैं कौन कुरुजी, मैं सूचा था कि मेरा अना ठीक रहेगा, क्यों, पहले भी तो नुक करना टकी है तुने पहले की बात और थी, अब मुझे लगता है क्यों, मेरा अना पॉसिबल नहीं होगा, क्यों तु करना नहीं चाहता बोलना, खुल के बोल, हाँ या ना, या ना, आम सॉरी नहीं कर सकता क्यों हो बैज, बहुत बड़ा स्टार हो गया तु शर्माय की तुझे सड़क पे उतरने में एक बेबस औरत को इंसाफ दिलाने में, तेरा मुझे खुलेगा तुम साले स्टार लोग, ऐसे तो बॉत बोलते हो चोकलेट, कोल ड्रिंक, टेल, साबन, यहां तक चदी पनियान तक बेज देगे लिए इत्तुना बड़ा मुझे खुलता है तुमारा और मुझे की बात करने के लिए मुझे खुलेगा तुमारा दिस इस रिडिक्यूलिस, भटे में टांग डालने की पुरानी आदत है आपकी, कौन लगती है वो आपकी, कोई रिष्टेदार, कोई जान पेज़ए एक लफ़ भी आगे मत बोलना अरे अपने बदन पर चोट लगे तो सारा जान पर भी रोता है इंसान वो है, जो दूसरे की चोट को महसूस कर सके सिद्यू साब, सिद्यू साब, मैं समझाता हूं से अरे छोड़िये अमान साब, क्या समझना है, समझ गया मैं सब कुछ ये आदमी, आपका बेटा, इसका केरेक्टर बदल गया है चलोई सिद्यू साब, सिद्यू साब मेरे बास, आप आपकी नारायन, कैसे भी करके दो दिन निकालो, सिर्फ दो दिनों की बात है सिद्यू साब को मना नहीं कर सकते अरे मैं बोल रहा हूँ ना, तुम्हारे बॉस का बाप आप बीच में मताया अबू, प्लीज अश्वाक, मैं कुछ सुनानी चाहता मैंने जो कह दिया, सो कह दिया तुम्हें इनाटक करना पड़ेगा नहीं करूंगा सिद्यू साब तुम्हारे गुरू है लेकिन मैं एक लाब्या नहीं हूँ, जो अपना अंगुठा काटके देदू इतनी महनत से नाम हासिल किया है एक जारा सी कॉंट्रवर्सी से धूल में मिल सकता है आप बार बार भूल जाते हैं कि अब आप अश्वाक के बाप नहीं समीर खान के बाप है पापा दादा दादी चले गए कहां? अपने गर दादी रो रही थी पापा बोला कभी नहीं आएंगे पाप रो रहे है इधर आओ आपका पापा कौन है? सुपरमेन सुपरमेन रोता है कभी? मालूम नहीं हाँ बिठा कभी-कभी रोता है रोहित चलो नाश्ता लग गया जल्दी जाके खालो रोहित ने बताया तुम्हे तुम्हें रोकाने उने? तुम्हें क्या लगता है मैंने कोशिश नहीं की होगी तुम्हें किषक इसा क्या दिया मैंने बच्चाओं मैं उनका मेरी बरी लग गई तुम्हें भी तो समजना चाहिए नêmes सब खो मैं समझू लेकिन मुझे कोई नहीं समझेगा मैं क्या चाहता हूँ, मैं क्या सोचता हूँ मैं किसले एतनी मेनद करता हूँ मेरे ड्रीम्स क्या है मैं गलत कह रहा हूँ आजकल मैं बहुत इस्थमाल करने लगे हो तुम अपनी बातों में क्या हूँ प्र स्थमाल अब प्रवाइब अब पर खुड़ करें इंटिमेट सीन था तो तो डिरेक्टर ने का रिष्ल करके कमफरटीब जाओ ट्राइटो अंडर्स्टाइब सब देखरें खामका स्केंडल जाएगा मैंने ऐसा कुछ नहीं किया मैंने जो दूसरे नहीं करते सबी करते हैं अधर नथी सीरियस अबाउटेट और बाहर मैं कुछ भी करूं लॉटके तो इसी घर में आता हूं तुभारे पास तुम्हें तो खुश होना चाहिए कि तुम्हारा पती इतना पॉपिलर है कि बड़ी-बड़ी हीरोई ने उसके आगे पीछे गुमती है एक पती होने के हैसियत से हर जिम्मेदारी निभाई है मैंने बंगला गाड़ी जेवर क्या नहीं है तुम्हारे पास बोलो देख के रही हो देख रही हूं कि तुम कितने बदल गए हो बदलना पढ़ता है और जो नहीं बदलता वो पीछे रह जाता है और तुम भी बदलो अपने आपको यह तुम्हारी स्मॉल टाउन मेंटालिटी और मिडिल क्लास वैल्यूस भूल जाओ एने वरना जीना मुश्किल हो जाएगा एए रुको बात कर रहा हूं मैं अभी हाथ छोड़ो अश्वाक अश्वाक हाथ छोड़ दो मेरा अब हमारे पीच कुछ नहीं रहा अब सिर्फ रोहिद की वजए से मैं इस घर में रहूंगी सर घर आगे सर अरे अपने बदन पर चोड़ लगे तो सारा जानवर भी रोता है इंसान भो है जो दूसरे की चोड़ को महसूस कर सके यह आदमी आपका बेटा इसका कैरेक्टर बहा दिया है जिद्धू साथ तुम्हारे गुरू है लेकिन मैं एक लब्दय नहीं हूँ जो अपना अंगुठा काटके दे दू इतनी महनत से नाव हासिल किया है एक जारा सी कॉंकिवर्सी से धूल में मिल सकता है आप बार बार भूल जाते हैं कि अब आप अश्वाक के बाप नहीं समीर खान के बाप है अश्वाक हाथ छोड़ दो ला अब हमारे बीच कुछ नहीं रहा है सिर्फ रोहत की वजए से मैं इस खर में रहूंगी ंग ध। बीच्ग, रिच्छ, रिच्छ, बाज़ घझ euros लीच, वेच्प, बीच, बाज़ दे democratic जर दिर आयांगस! कर दूँखा बचला दिर आयांग! अब अगर आप चाहें तो हम यह कागस भाड़ कर फेक सकते हैं जी जी हां क्योंकि हो सकता है कल को आप डर जाए और कहें कि मैंने यह सब पुलिस के दबाव में आकर लिखा है आप अपने स्टेटमेंट से मुकरतो नहीं जाएंगे जी नहीं मैं अपना स्टेटमेंट नहीं बदलूँगा कोट में भी आई काऊंगा उन दोनों को तुमेब हाजारों की भेड़ में भी पहचान लूगा गर्ड़ आप पुलिस के दिखिंगे बाता है आप था की वेगा था आप पुलिस के दिखिंगे बाता है अज़ो अज़ो अज़ा वाई आज़ा वाई अज़ा विड़ा पहचान लोगे लड़को यह सारी अपनी हीरोगीरी पर्दी तक ही रखना आज अंडा माराय कलतेजा पेख के मारेंगे टेरे मूपे अज़ा है कितना फ़ा है अज़ा है देस रुपराय आज़ा आया है कहा रहे तीतनी दिर सक क्यों क्या हुआ एवी पर लगातर दिखा रहे हैं अश्वाक को जान की दम्किया मिल रही है सब्सजी को तो आग लगी हुई है तमाटर 30 रुपए किलो प्याज 20 रुपए किलो बेडल क्लास की तो लाइफ लाइन ही है क्या हो गया है आपको अरे मैं अश्वाक की बात करे हूँ और आप है कि कौन अश्वाक ओ मशूर फिल्मस्टार समीर खान क्यों एक ही बात को दिल पे लगा के पैठे हूँ खुदा की लिए भूल जाओ ना सब हमारे बेटी की चान खादरे में चलो हम बंब ही चलते है या फिर उसे यही बुला लेते है मेरे दिर में तो हॉल उट रहे है चलो लजमा देखो रो मत सब ठीक है नहीं अरे बहु से बात हो गए मेरी घर में चौबिस घंटे पुलिस का पैरा है तो हुआ हुआ है अलो कुल कर निया जी कामरिशनर सब करेंड़ के बिल्कु ठीक है जी अचिकरब लगुट ठीक है तो जा जिवा जा जा जिए मैं कल पॉट जयांगा जो जो पेशान लोगे ना आब फिकर मत कीजे मुझे दोनों की शकले जादें या तो नक्यू आर्जू पापा, पापा, लुट की कबरी में आज लगई या, क्यासे लगी? पापा, पादी लगया पापा, पादी लगया हलो पापा पापा, बया, पिनाख करो तो औरे गार्ड अपने बच्चे को रहाँ है हराम जाते क्वाने तू? सामने क्यों रिया था मेचिन किसका वोट दो किसका वोट दो गट दम इट दोक्तर गबला पाप उदादादादादादाद अब भी तेज बखार है हाँ हाँ वो हाथ चलाए ना इसलिए थोड़ी देर में उतर जाएगा किताब रखिये रखिये किताब गो कॉल दॉक्टर नाउ यस सर्फ पापा गर में आग कैसे लगी पताने बहुत है मेटम तुम्हा राम करो मंगेश काड़ी वापिस को मालो कर जाएंगे सर कमिशनर आफिस नहीं जाना है शिनाक के लिए नहीं जाना है सर्फ जाना है सर्फ यह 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 भीज़ खाल दो या तुम जो कि घुम हां जाया उमटए हां तुम हां तुम हां तुम हां DR faut.. मैं तुम हां? कैसी मेरी बच्ची, क्या हुआ असे? ट्राफिक में ब्यूश होगी थी, डॉक्टर देख रहे हैं इंफेक्शन हो गया है, और काफी सीरियस है आप पेशेंट की माँ हलो, आपकी बेटी का जो किड्नी का ऑपरेशन हुआ है ऑपरेशन? उन्होंने खुद मुझे बताए कि उन्होंने किड्नी किसी को डोनेट की है मुझे लगता है उसी का इंफेक्शन है कम से कम, एक हाफता यहां रुखना पड़ेगा क्यों किया तो निए? बोला बोलती क्यों नहीं? माँ दिदी के किस को जंदा रहने के लिए बड़ा फ़कील चाहिए बड़ा फ़कील बहुत सारे पैसे पगवाल पहले मुझे लेगे अब तो माँ क्या? मुझे अपनी परवान नही है माँ दिदी को इंसाफ दिलाना है उसके अत्यारे अभी खुले घुम रहे है उन्हें सजा मेंनी चाहिए मा उन्हें सजा मेंनी चाहिए माँ में में चाहिए में चाहिए छे मशूर अबनेता समीर खान में रश्मी साधी मटर केस से जुड़े जिन दो लोगों की शिनाक्त की है उन्हें से एक है मिनिस्टर गायकवार की बेटे हरीश और दूसरे हैं लिकर बैरन शिवा नागराजन के बेटे भासकर गरते पर आज्के बचे लगए उन्हें दोगा एका ऐंग शर्ण करावाहश पॉलिटिक्स है यह सब पोलिटिक्स साब पताचले का बात में इस अपॉसिशन का गेम है यह इस्टरी सिट्ग मेरे गर रख लेते इतनी दूर फामास में क्यों मैंने ये सुचा कि यहां आराम से अगर बैठ कर हम डिसकस करें तो अच्छा है अच्छा है राइट इसका है नमश्कार I am sorry गायकवड साहब आपसे अकेले में बात करना चाहते थे इसलिए मैंने आपको मुझे इनसे कोई बात नी करनी है अरे रुकिये रुकिये समिर साहब रुकिये रुकिये हम से बात करने में आप ही का फैदा है आप मुझे तो जानते ही है अब इनसे मिलिए यह है मशूर लिकर बारन मिस्टर शिवनागराजन भासकर के पिता आप है इंद्रजी चढधा राज रिती के चानक क्या राज रिती के चानक क्या अब इसल्फ पांचाल मैं का साला कम पी एकम सेक्रेटरी पांचाल ओकी सभेर साब उस लड़की के मरने का हमको भी बहुत अफसोस है वाइड जाल ऐसा नहीं होना चाहिए था हमारे बच्चों से मिष्टेख हो गया मैं उसे बहुत डाटा चाहपड लगा इसको इन्हों तो कितना मारा लेकिन आपने अच्छा किया सच बोला सच हमेशा बोलना चाहिए I like it good you're a real hero Mr. Naak Rajan तू इसी बास से आपके फैन होगा a good man a great actor like you deserves an international film मैं बनाओंगा आपके साथ एक international English film बस हो गया अब तो हम ही आपको पहुचा देंगा Hollywood धुम्दान से काम की बात कीजिए अदालत में बैन बदलना होगा पार्टी में आपने कुछ नहीं देखा ना मेरे बेटे हरीश कुने इनके बेटे बास करको खबराये मत पुलिस में हमारी सेटिंग हो गई है वो कुछ नहीं बोलेगी और अगर बैयान ना बदला तो भाई अभी तो बच्चे का सिर्फ हाथ है जला है बैयान बदल दो नहीं तो खांदान का खांदान नेचे राख आइवेए ज़ाख येओग्ज़ी छोड़ा को खोड़ी ठाब्स या कि और रहे तो होन मार दिया है अजय के चला दूंगा तब भूलती किंती शुरू खून कर देगा किसी का अच्छा हूं आपने रोक दिया तो नाटा क्या कर रहा है दरा रहा मुझे खबरदार जो मेरी फैमिली के तरफ आख उठाके भी देखा सब्जा आट साल का तेरा बच्चा जरासा एक हाथ जल गया तो इतना तडप रहा है तो और मेरा पच्छीस साल का बेटा उसे तू चेल भीजवाएगा फासी दिलवाएगा तू प्लीज गाइकवट साब लुक मिसर सभी यूर अलसो अ फादर अगर आप हमारा पही नहीं समझेंगे तो कौन समझेगा अरे ये समझेगा लास चांज मांजा वरना इतने हाथ है मेरे कहा कहा से बार करूगा तूजह पता भी नहीं चलेगा हम कुछ भी कर सकते हैं हमारे पास पैसा है पावर है पब्लिक है हिरो से जीरॉ बनाने में मुझे जराबी वक्त नहीं लगेगा सबीर खान को अपोजिशन ने साइन किया है किसी नई फिल्म के लिए नहीं मेरे बेटे पे जुटा इल्जाम लगा के मुझे बदनाम करने के लिए कि ऐसे फिल्म स्टारों का कोई इमान धर्म जैसा तो होता ही नहीं अब कोई उसे पैसे देदेगा तो वो बोलेगा कि मैं ये काला कोल्ड रिंग पीता हूं ये सबसे अच्छा है करेका तो अब मैं नारंगी बाला पिता हूँ काले वाले से ज्ञाधा उनको पैसे दे दो तो किसी की भी सादी सरी जाके आएंगे हैंगा अब यही सेमिर खान बोल रहा था कि no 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 me to that sorry में तो पार्टी में था यदे, मैंने तो कुछ देखा ही नहीं और वोई बोल रहा है कि मैं था मैंने देखा अब क्या है, पबलिज सिटी के लिए पैसे के लिए यह film star कुछ भी करते है इसलिए तो जन्ता भड़ा गूठी हम तेरी फिल्म को नहीं चलने देगे पोस्टर भाड़ देंगे थिएटर को आग लगा देगे मैंने बोला शान्त हो जाओ शान्त हो जाओ ऐसा मत करो कानून को हाथ में नहीं लेना चाहिए भी लोक्षाई है प्रजात अंत्र है नमस्कार मैं हूँ प्रभू चावला सिधी बात में आज बारी है मशूर फिल्म कलाकार समीर खान की समीर खान साब आपका स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत है पहले एक बार आपने हम देखा पुलिस को आपने एक बयान दिया था कोई कतल हुआ था रश्मी थानी नाम की लड़की का पहले तो आपने कहा था मैंने देखा नहीं मैं तो चला गया था कहा था न आपने और अभी आप कह रहे हैं कि नहीं आपने सब कुछ देखा था Controversy में Action Hero आपकी आवादी निकलती क्या बात नहीं Controversy में पढ़ना नहीं चाहता था मैं और समीर खन आप जो कह रहे हैं कि आपने कतल होते देखा जे आपने उस लड़की के उपर गोली चलाते हुए दो लड़कों को देखा ये भी कह रहे हैं आप एक फिल्म में इतना बड़ा हीरो तो आप क्यूं क्यूं आप चुप क्यूं रहे आप मेक अप करके निकल लिए जब आपने देखा लड़की का खून हो रहा है कट लिए आप आपने कुछ किया क्यों नहीं जो दिल की आवाद है एक्षिन हीरो साब उसको जबान पर भी लाईए मैं पूछ रहा हूं आपने कुछ किया क्यों नहीं मैं पूछ रहा हूं आपने कुछ किया क्यों नहीン जो मैं जो मैं मैं डर गय था फिल्म का एक्षिन हीरो जब लड़की का खून बाहर निकल रहा था आपका खून जम गया इसका मतलब यह है कि हत्या के आप भी उतने ही जिम्मेवार हैं जैसे कि वो दोनों लड़के थे अब यह मैटर बहुत पॉलिटिकल हो गया है और जब तक यह मैटर सॉट आउट नहीं हो जाता हम समीर खान की कोई भी पिक्चर हमारे थेयर्टर चेन में रिलीज नहीं करेंगे यह सब तो ठीक है वेरिफाइ कर लेंगे हम लोग अब आप यह भी बताइए जो आपने डिकलेर नहीं किया बेनामी अकाउंट्स बेनामी प्रॉपर्टीज वरना और भी तरीके हैं हमारे पास घर की एक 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 टुखाट के देखेंगे हम लोग समीर और उसकी बीवी रहते एक छट के नीचे जरूर है लेकिन सोते अलग-अलग कमरों में है शौर बस यू समझ लीजे कि सीधे बैडरूम से ख़बर लेकर आया हूं उच्छालो समीर खान साब आप कंपेनी के बोर्ड अफ डेक्टर में है सुना आपसे रेजिगनेशन मांगा है अज अगबारों में छपा है आपकी बीवी से आपके संबन ठीक नहीं है क्या ये सच है मैंने कहा ना नो कमेंट्स क्या ये सच है आप लोग रहते हो एक घर में लेकिन सोते हो अलग अलग कमरों में एक मिनिट कैमरा यहां गुमाईए माई क्या आहां लेके आईए मैं जवाब देती हूं इस वेस्टिन पंसर्न्स मी और सो वर यो काइंड इंफरमेशन लेट मी टेल यू हम दोनों के संबन उतने ही नॉर्मल और हेल्दी हैं जितनी के आपके माबापके या आपके आपकी बीवी के साथ है मैं आज भी इनसे उतना ही प्यार करती हूं जितना पहले करती थी और अब मैं इन्हें अद्मार करती हूं जानते हैं क्यों, क्यूंग ये बुजदिल नहीं है, इस जूटी और मतलबी दुनिया में, जहां भाई भाई का नहीं होता और बेटा बाप का हाथ छोड़ देता है, वहां मेरे पती एक ऐसी लड़की की लड़ाई लड़ रहे हैं, जिसे वो जानते तक नहीं, because he's got balls, he's got the guts and he's got courage. अन्यम्यों क्यंक्स्षों? No, Ma'am. Sorry, Sir हाजी हो अली हो मर्दे खुदा तुम हो हाँ तुम दोस्त हो खुदा के हमारा सलाम लो अल्लाह के बंदों के दिल का पयाम लो मुर्य हाजी पिया हाजी अली पिया ऐ वल्य खुदा मुर्य हाजी पिया वल्य खुदा हम पे भी जरा हो करम की निगाव मुर्य हाजी पिया वल्य खुदा दर से तुम्हारे हम जाएं कहां दर से तुम्हारे हम जाएं कहां पाकर रहेंगे सब मुरादे यहां मुर्य हाजी पिया ऐ वल्य खुदा मुर्य हाजी पिया वल्य खुदा गम के समंदर ने घेरा किया हम को बड़ा बेशहारा किया कूफा में धूनडा जो अपना कोई गुंबद ने तेरे इशारा किया गुंबद ने तेरे इशारा किया दिल जो मुथा दिल जो मुथा जैसे पारा खुदा दिल जो मुथा जैसे पारा खुदा अब जितना हमें चाहे आजमा ले जहां मुरहाजी पिया मुरहाजी पिया भलिये खुदा सब लोग हस रें तुम पर तुम क्या चाहते हो लोग मुझे भी हसें गलती इंसान से होती है हमसे भी हुई लेकिन लोग हसेंगे यह सोचकर क्या आदमी को अपनी गलती सुधारनी नहीं चाहिए अगर मैंने मेरा बयान बदली कर दिया तो मेरे शेरहोल्डर्स का विश्वास मुझे पर सब उठ जाएगा तेरे एक की नजर में गिरने से मुझे कोई फरक नहीं पड़ता लेकिन मैं अपनी लाखों फैंस की नजरों से नहीं किरना चाहता जैसे तू किर गया है स्वामे जी मैं आपनी क्रेडिबिलिटी खोच चुका हूं लोग आपकी पूजा करते हैं इस्दत करते हैं अगर आप अदालत में चल के बोलेंगे तो आपकी सुनी जाएगी वो दो लड़की आपकी आखों के सामने से निकल कर चले गए मैं आपसे सिर्फ उतना ही कहने को कह रहा हूं जो सचे ब्रह्म सत्यम जगत मित्या बेटा इस संसार में हम जो भी कुछ देखते हैं उसका तो अस्थित्व है ही नहीं और इसलिए हमें भीतर से बाहर की और देखना भी नहीं चाहिए हमें तो बस बाहर से भीतर की और देखना है मैं देख रहा हूं स्वामी बाहर से तेरे भीतर देख रहा हूं तेरे मूग के छेट से लेकर पीछे के छेट के बीच कुछ नहीं है एक महाशून्या है हैसूर मिस्ताहनी इन लड़कों को जरा खोर से देखिए और बताइए कि उस राद पार्टी में क्या इन ही लड़कों ने आपकी बहन के साथ बत्तमिजी की थी जी जी नहीं इन लड़कों को उस राद पार्टी में आपने देखा था जीप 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 नहीं देखा सभीर इसको क्या हो गए जूट के बूल रही ही लड़की आडर आडर फारिंसिक रिपोर्ट के मताबिक पुलिस दौरा पेश की गई पिस्टल और लाश्ट में मिली गोली मैच नहीं करती यह अदालत हरिश गायकवार और भासकर नागराजन को बाइज़त बरी करती है और इस केस को खारिश करती है बहुत हिरंगी की बात है मेरी पोती फॉरंसिक डिपार्टों के काम करती है उसने यह रिपोर्ट टाइप कीती उसने मुझे पताया था पिस्टल और गोलिया मैच करती है जरूर कहीं किसी ने बहुत बड़ी गर्बड की है हमसारी इसा हमसारी करशाब को इनके आत्में हो दे बीच माजार में हमसारी हमसारी और फिर उन्हें बज़ताब की दी कि अगर मैने अदालत में सच बोला तो हमसार हमसारी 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 बाके वास अर्य कायजाला है बची क्यों रो रही है इतना हिम्मत करके अदालत में सच बोला आप क्या हुआ केस हार गई है रोई की नित और क्या करेंगे बेचारी पेचारा तो यह है ट्राजिडी तो इसका है खुल के रो भी नहीं सकता बिक्स्ता आक्शन हिरो आप क्राय करने से क्या फाइदा नाग राजन मैंने बूला था आपको हमारे पास पावर है पैसा है पबलिक हम कुछ भी कर सकते है है जो हो गया सो हो गया है नाधिंग पास्नल है नो हाड़ फिलिंग्स है यह आर्टिस लोग बहुत ही बोशलल हो जाते हैं एनिवे घर है हमा आरे बड़े प्यार से बनाया है ताजमल नहीं है लेकिन ताजमल से कम भी नहीं आईये मोठीक नहीं अच्छा चाहिद जाए मारेस्ट थांक यू डाद काप माई सब्सक्राइज होगी कुट शोओ टैंक्स बेप लिए शोड़ दिये सर पोट है सर छोड़ दिये प्लीज तोड़ दिया चुकर करो छोड़ दिया जाया सर चल यह सब हीरो गिरी के लिए किया किया करना चाते हैं यह सच है कि रश्मी की बहन के साथ आपके नाजाए तालुकात हैं यूमा सांसुद भी अधाई वालपड़ो दिया ठाहएम क्यों मुची कुर्शले करो ते कुर अ επ Comput यॉब्णे जजव्धी जडेगी जडेगी जज़दी और है क्यह वो हुर है toward Samir Khan ए तेरी हिम्मत कैसे विए आने किया आउट आउट हाथ नीची बेटा फिर तोड़ देगा मामाँ छोड़ो हरे अरे वाटा सर्प्राइज सबिर गार डैड यह अंदर नहीं आएगा यह मैमान है यह मैमान है ऐसा नहीं करते चलो आप आंचाल आप खाना लगो इनके लिए च और तो कर दिया होता है चावीज घंटे लॉगप में बिठा तब जागर आई बात समझ में है हमारे पास पबलिक है पावर है पैसा है हम कुछ भी कर सकते तू क्या कर सकते कुछ भी रहे लेकिन सौरी बलेगा सरुवत नहीं नदिंग पैस्टल है बहुत बढ़िया हाली श एज हुमर बल्जियम और यह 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 रग जिसमे तुम घड़े हो फ्रम पर्शिया यह पूरा इटालियन मार्मल फ्लोरिंग इतली और यह मिंवास फ्रम चाइना और यह पूरा सुवासर मैंने चर्मनी समंग वाया फ्रैंक्फार्ट और यह डच्छ मास्टर पीस फ्रम हॉलैंड और हो स्टीडियो सिस्टम वो जो छुपए रहा ना कबीची जपान आचा इस्तमाल किया गरीब जन्ता के पैसे का वरना वो बेखूफ तो दाल रोटी में वेस्ट कर देते है तू गाली दे रहा है या दारिफ कर रहा है तूमें क्या लग रहा है कुछ बदा नहीं जला चल तेरे लिए ड्रिंग बना दा हूँ विस्की फ्रम स्कॉट्लेंड पदा है जब गाउं से निकला था तो एक ही सपना था कि एक ऐसा घर बनाऊंगा इसकी एक एक हीट में मेरे दिल की छाप है यह यह क्या कर रहे तो यह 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 क्या कर रहे तो यह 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 क्या कर रहे तो यह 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 दार है प्योर इंडियन इसके लिए ना पैसा चाहिए ना पावर चाहिए ना पबलिक चाहिए सिर्फ खुर्टा चाहिए वो मेरे पास है अब ये बस न रेखा एक वाट तिंग वो में आी शुड़िए प्रुन ये वर्टा में पास्टा ये वो ये वो ये वो ये वाँ ये वो ये वो प्रु़िए झाल, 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 झाल! अबे! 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 तरहीं तरहते कि अड़ने क्या? आणा बेल कि ऐटर्ने का में! ए रित्व! ओफ लिषे थाप थाप! यूल का वाड़ी थाप! आप लगता है तो कोई पीछे ले पीछे ले पीछे ले पीछे ले तुम्हारे एरेस्ट होने की खाबर सुनते ही सिद्धू साब फारन यहाँ चले आए ड्राइवर ने उन्हें बताया कि तुम कुस्से में अकेले काड़ी लेकर कहीं चले गए हो उनका माता धनका और थायंका और ठीक वक्त पर तुम्हारे पास आप होंचे तुम्हारे प्रबदाता दान मत को बुरा हम थारे पिखारी जीयों मैं क्या मांगूं कि छिछिर ना रगाई हर दी जैना प्यारी जीयों तुम्हारे प्रबदाता दान मत को बुराई कट कट रगरह बनवारी जल थल मैं अल गुप्तों बरते गुरु शब्दी देख निहारी जीयों तुम्हारे प्रबदाता दान मत को बुराई हम थारे पिखारी जीयों गुरु द्वारे देब माँ ट्रैफिक बहुत बाद गे पेचे का रोड बन रहा है तो सारा ट्रैफिक याई सारा पहले ये इदर वाला गेट उदर वागरता था कुरु द्वारे को नहीं जमीन मिल देए तो गेट इस तरफ का बढ़ा दिया मिठा चंगा पहुंदे प्रशाज दिल करता है उन सालों को गोली से उड़ा दो गोलियां तो मैंने बहुत चलाई हैं पुतर खून भी बहुत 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 है यही सोचके का मैं इंसाफ कर रहा हूं और मैं घलत था गोली से तो आदमी मरता है समस्या नहीं मरती तो फिर क्या करें छोड़ दें उन खुनिये को ताकि किसी और रश्मी सानी का खुन कर सकें छोड़ें क्यूं पर इंसाफ तो पुतर तब ही मिलेगा जब अपरादियों को सारी दुनिया के सामने पनूनी तोर पे सजा मिले पुलिस उनकी सरकार उनकी अदालत ने तो उने छोड़ दिया और ये गाटपार तो रावन है अवाम के करोड़ों आथ होते हैं बीपी एक बार अवाम जाग जाएगा ना तो हर दिन दसहरा होगा और हर नुकड़ पे ऐसे रावन जलाए जाएं अश्वाक अब रश्मी सानी का केस अवाम लड़ेगी अल्ला बोल आपके अपना घड़ तुडवा रहे हैं कितने प्यार से बरवाय था अब मैं यहां नहीं रह सकता चठा नहीं रह पाऊंगा ऐसा क्या कर दिया सनी थान में समीर कान तो पागल हो गया गयकवाट सडक पर उतरा है इसका कुछ करना पड़ेगा यह तो डैमेज कर देगा यह अब भी बात कर रहा था हूँ जीज़ा जीज़ी दिल्ली से पाटी हाई कमान हाँ हलो नमस्कार नमस्त है श्रीमान, बोलिये सुनाय समीर खान नुकडण नाटक कर रहा है कहीं रश्मी मडर केस को नहीं उछाल रहा है नहीं नहीं श्रीमान ऐसी कोई बात नहीं है यह तो एक पबलीसिटी स्टंट है नाटक वड़क कुछ नहीं होगा आप चिंता नहीं बैक पाएंगे रश्मी मडर केस की वज़े से पार्टी की छवी काफी खराब हो चुकी है कुछ भी कीजिए ये नुकर नाटक रोकिये जी श्रीमान क्या हूँ अजी जाजी डाट रहे थे आपको इस्तिफा मांग लिया शानाप ये नाटक नहीं होना चाहिए नहीं होगा ये नाटक और ये सिद्दू है को ना है कोने ये समिर का साथ क्यों दे रही है कायक वार्ट जानत क्या है ना तुमारे साथ सोटनात में तैला सागूं ठेव तबी तुला आहां, देखता हूँ, मैं देखता हूँ, पैच्छान निवो अभी तक मेरे को, पैच्छान निवे, तुम चिंता मत करो नागराजन, तुम को चिंता करते हो, मैं हूना ही दर, मैं सब समालना हूँ, आप बिलकुछ इन्टा, अचिड, अचिड फिके का उसके थोपड़े पे पूछो किस से, हम से, हम वो हैं जो इस शहर में कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी से मतलब कुछ भी, समझ रहे हो न, वो गंजा देख रहे हो, मिस्टर लाल ठाको, एक मामूली कस्टम आफिसर, बाहर से जब भी हमारा कंसाइन्मेंट आता है, तो वो अपनी आखे बन कर लेत और हमने उनकी किसमत खोल दी, और हो जो पानी में तैर रहा है, वो है अशोक पुरे, असिस्टेंट कमिश्टर आफ पुलिस, तनखोस सरकार से लेते हैं, और काम हमारे ली करते हैं, और हैच करते हैं हमारे साथ, बस यू समझ लो के, हमारी दोस्ती एक लाइफ इंशुरें नहीं आते हैं, अभी समीर वामीर का नाटक छोड़िये, हमें तो यह बताई आपको कितना कैस चाहिए और कहां चाहिए, हम पोचा देंगे, अजी अब सूच क्या रहे हैं, कपने उतारे और पानी में कूच जाईए, वो देखिए, वो जल परिया आपका इंतिजार कर रही जाईए, जाईए, जाईएए जाईए अरे डखेत होगा अपने बिहड का यह मुंबई है दो दिन में अनकाउंटर करा दूगा 20 साल राज किया है उसने इन बिहडन में तीन स्टेट की पुलिस उसका कुछ नहीं कर पाई थर थर खांपता था पूरा इला का उसके नाम से इनकाउंटर हलो वजहाँ यही है अभी बात कर जरौ तो ऑभी है जी जी बिल्ली से हाई कमार बोल दो मैं नहीं हूं वो कह रहे हैं कि वो है नहीं है क्या कह रहा है हलो हाँ बहु का ह पिर दक रहुलिए नहीं वह नहीं होगा, नो प्ले, वना भी नहीं चाहिए, माइ गैरंटी, कुछ भी कीजिए, यह नुक करनाटा क्रोखिये, इस्तीफ़ मांग लिया क्या, ओ, कुछी स्कैन काउंटर करो या, जी, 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 यू और मिनिस्टर गायकवर्ड, ट्राफिक पर्मिशन, मिनिस्टिबल पर्मिशन, पुलिस पर्मिशन, सरकार के कितने फॉर्मालेडी से, किसी भी एक में अटकार दो सालों को, वो कोशिश कटके भी देख ली, लिगली, वी कांट स्टॉप तेम, और सालों ने डेट भी एक ना मुर्चा खुलना पड़ेगा, अचा ठीक है, चल कोई गल ने, क्या हुआ, पॉलिस ने किसी भी तरह का प्रटेक्शन देने जमना कर दिया, कोई बात ने, अपने वॉलंटियर्स तो होंगे वाँ, अपने वॉलंटियर्स तो हैं, और 2 अक्टूबर चुट्टी का तू इस शेर की सड़क पर पहली बार उतरेगा, बाट पीड होगी, वो गाइकवार उस पीड का फाइदा उठा सकता है, अशू, देखो ये, ददा आप, सुमीर बेटे, बड़ी मुसीबत होगी, क्या हुआ, सुबह, नंदिनी मेरी पोती आफिस के, उसने मुझे ठेलिफ फोन टैप था, वो तुमको बताने निकली, रस्ते में उसे किसी ने उठा लिया, ये तीवारी करके आजमीं का टेलिफून आया है, कि रिपोर्ट दे जाओ, और नंदिनी को ले जाओ, ये उसने, ये उसने, अड्रेस दिया है, दादा, दादा आफिकर मत कीचे, मैं ले आ जानता हूँ, ये तिवारी बहुत ख़रा, जानता हूँ, ये कभी मेरा साथ ही हुआ करता था, मैं भी चलूँगा आपके साथ, नहीं पुतर, तेरा दो उक्तूबर को सड़क पुतर ना पहुच जरूरी है, लेकिन मैं आपको अकेले जाने, आपको नहीं होगा पुतर, र जोट के चढ़ाय देंगे, बताया दे रिपोड कहा है, लड़े, सिद्धु, आवा आवा, बुढाय गयो सिद्धु, तू भी दो अंद्दा है रहे है, हाँ, अवर, कैसे हो बस नीन बड़ी अच्छी आती है अईसे मिलेंगे बर्सों बाद सोचे नहीं था अफसोस तो मुझे भी है लड़की पर हाथ उठा दिया तुने हो यह कभी तू मर्द दुआ करता था ते बारी चल वेटी अणाव तुझे राब का वास्त हुए मजह खून बहाने पर मजबूर ना कर अरे तु क्या खून बहाएगा तु तो कब का हथियार डाल चुका है हथियार जरूर डाल चुका हूँ चलाना अभी भी याद है चल बुत्तर हे काट हूँ डाल हुएु पाल जो पर बुत्तरों यह अरिजिनल फोरेंसिक रिपोर्ट जिसे साबित होता है कि असली पिस्टॉल और असली रिपोर्ट बदली गए थी सर जरा दिखाईये मैं भी तो देखू यह रिपोर्ट कितनी असली है अब आपके डिपार्टमेंट की इज़त आपके हाथ में है कमिश्णर साब अपे स्तॉल चलो जहां कहीं भी है ने कलवाईये यह काम जरूर आपके ही डिपार्टमेंट में से किसी काए जा थोड़ी क्या कर रहे हो कोई गाल ने है कोई गाल जी कोई गाल लव थोड़ा पानी पीलो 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 बाद उने थले चला जाए कमेशनर साब टाइमस अफ इंडिया ख़बार का कितना कूछ सर्कुलेशन होगा होगा कोई बिस एक लाग क्यों नहीं सोच रहा था कि बीस लाग कापियां के लिए रठोड सब खाएंगे आपका पूरा डेपार्टमेंट काएगा कल तक अगर असली पुस्तॉल बाहर में आती तो पर्सों के हर अग बार में ये रिपोर्ट छप जाएगी कल राद अचानक समीर कान मेरे फ्लैट आ पहुचे नशे में धुत मुस्से जबर्दस्ति करने लगे कहने लगे कि मुस्से शादी कर लो अगर तु मुस्से शादी करने के लिए तैयार हो तो मैं अपनी बीबी को तलाग दे दूँगा मैंनोंने बहुत समझाया कहा कि मैं एक संस्कारी हिंदू लड़की हूँ मैं आपसे शादी नहीं कर सकती तो वो गुस्ते में आ गए और मेरे कपड़े भाड़ने लग गए और और मैं किसी भी तरह वहां से अपनी इसद बचा के भाग निकली परफॉर्मस बहुत अची एक्टिंग कर रही है लड़की डायलोग तो सब चड़ा साबने लिखे हैं सीन तो आप ही कथा जनाब यह समीर उच्वाश्पाग थान इसको हमने सर पे इठाया इसकी फिल में हिट करवाई और इसने हमारे हिंदु बहर के इच्प पे हाट डाला पुलावावाव! पुलाव! पुलावाव! पुलावाव! किसी को दो भेजिया कोई फादा नहीं सिद्धु साब को भी इसी पग जाना बाबा बाबा बाबु बाबा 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 झाल प्रऴर भाप कर दो तरुड़ है, प्राज़ प्राव अर्वाँ कर दो कर दो कर के लिए मैं रिए। फिर अच्छा लगा खरीद लिया दिन अच्छा था रेप्रिवेश कर लिया अब फर्नीचर जर्बनी से आ रहा है कारपेट परिषया से आ रहा है और पता है जुमर बेल्जियम से आ रहा है आओ समीर साब आओ अर पंचाल आज जी जी समीर साब को प्रसाद दो आज मैं यहां प्रसाद लेने नहीं का एक वर्ड तुझे प्रसाद देने आया आई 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 अंदर चल के बात करते हैं अरह आप लोग जल्पान कीजिये चड़ा है यहां यहां आई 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 उस रातकान बे बजा के गया था राजकान के नीचे बजाँगा और रेसा के तीन देन तक हर चैनल में उसकी आवाज गुंचती रहेगी कुंटे पेशता है पत्थर भिखवाता है इस अल राइट इस अल राइट खबरतार आइंदा अगर तेरी वज़े से मेरे बीवी या बच्चे क्या आग में आसु आया तो तेरा वो हच्र करूँगा क्या हर आफते गर पदलता फिरेगा ऐसे ही प्रगर मेरा दिमाग खुम गया तो तुझे पताएगा एक वाट फिर मैं पूछता नहीं के बात्रूम किदर है सणफ गयकोड जी यह सब क्या हो रहा है कायकोड साब समिर क्या बोल रह थे और वो बात्रूम बाली क्या बता रहे थे ने ने वो तो ये बता रहा है थे, वास्तू शास्त्र के दियम है, जिजजजी, जिजजी, अच्छा हुआ चला गया, सिर्फ काची तोड़के गया, मुझे तो डर लग रहा था कि पिछली बार की तरह हौल में फिर सिर्फ पिशाम ना कर दे, वो तो तो करा या भी, जिजज से पहले सौ बार सोचेंगे, आप एक बार आवास तो उठाए, हम इससे बड़े मुझाहिरे करके दिखा सकते हैं, आपके पास यही एक रास्ता है, माइनोरिटी प्ली, आपको अदालत में सर्फ इतना कहना है, कि आपको इसलिए परिशान किया जा रहा है, क्यूंकि आप म जिस देश के राश्रपती, अबदुलकलाम एक मुसल्मान हो, प्रदान मंतरी, एक सिख हो, दोना माइनोरिटी, वहाँ पे मेरा ये कहना के मैं मुसल्मान हूँ, माइनोरिटी हूँ, इसलिए मुझे परिशान किया जा रहा है, इसे जादा घटिया और शर्मनाक बात और को एक से मैं उसे लड़कर हासिल करूँगा, दफाओ जाए आप लोग, तिवारी कैसा है, बच गया जी जाजी, ये सिद्वी कबाल का आजमी है, उसी ने सब को मारा, और वक्त पर अस्पताल भी पहुचा दिया, सभी की जान बच गई, लेकिन तिवारी को इस बात का अफसो अब काम आएगा, अब काम आएगा, अब काम आएगा, और यहां सेंटर में अश्वाक होगा, और यहां भीड को चीरते हुए मैं सीधा अश्वाक पास, सिद्धू कोन है यहां, उनके नाम एरेस्ट वारंट है, किस जुर्में, तिवारी की मौत होगी आज होस्पिटल में क्या बखवास कर रहे हैं आप सुभई मेरी डॉक्टर के साथ बात हुई उन्होंने का के वो बिल्कुल ठीक हो डिस्चार्ज करने वाले उन्हें और आप कह रहे हैं कि वो सिर्फ हमारे नाटक को रोकने के लिए उस हरामजादे ने तिवड़ी को मर्डर तुम लोग मेरी फिकर मत करना चला कल नाटक जरूर होना चाहिए अश्वाक अला बोग! क्यान रखना हो कायक वाट सब यसा चाहते हैं ऐसा ही बोग जाहिए अब रसूल आएंगे दुनिया में राम आएंगे सिर्फ इंसानी इंसान के काम आएंगे अला बोल! अला बोल! अला बोल! अला बोल! लीजे, ये शांती प्रियाग्मी है भाई साथ, आपके सामने आपके पडोशी को कोई पीट रहा है आप कुछ करते क्यों नहीं? ये सरकार का काम है, हम क्या कर सकते हैं? लीजे, ये सरकार का इंतजार कर रहे है भाई साथ, आपके सामने कोई आपके पडोशी को पीट रहा है, उनपे जून कर रहा है, आप कुछ करते क्यों नहीं? ये तो भगवान का काम है भाग, हम इसमें क्या कर सकते हैं? ये तो इन से भी दोकट अब आगें, भगवान का इंतिजार कर रहे हैं, भाई साथ, आपके साथ में वो चिला रही है, मदद माँग रही है, आप कुछ करते क्यों नहीं? क्या? आप उनकी मदद क्यों नहीं करते? हाँ जी? अभे, सुनाई नहीं देता, कम से कम दिखाई तो देता है आप से अच्छा तो आपका कुछता है, जो कम से कम आवाज को उढ़ा रहा है बचाओ, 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 बचाओ अरे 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 देखा आपने, अगर आपके साथ में आपके पड़ोशी पे जुल्म हो रहा हो और आप चुप है, तो अगली बार ही आपकी है बचाओ, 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 बचा सिर्फ हमगा माख़ा करना मेरा मकस्त नहीं मेरी कोशिश हर के ये सूनत बढलने चाहिए मेरे सीरे में नहीं तो तेरे सीरे में सही हो कहीं भी आग लेकिन आग जलने चाहिए जो हिम्मत नहारे वो जिंदगी सवारे चल दिखा दे सानी दुनिया को तेरी सांसों में भी है आजी जो हिम्मत तो तेर हो जो जो हिम्मत नहीं जो जो हिम्मत नहीं में तेरे कुर्वान दिन डाहाडे फिल्म स्टास समेर खान पर हमला किया गया, पुलिस वा प्रशासन क्या कर रही थी? अब देखें, ये एक्टर लोग जिन्गी भर डायरेक्टर का दिखा हुआ करते हैं, लेखा का लिखा हुआ बोल देते हैं, उनकी खुद क्यों तो सोच होती नहीं है, अब उनको मालूम है भी, कि जनता नाराज है उन पे, पुतला पुतला जला है उनका, तो बाहर निकल के साथ हाथा पाई हो गई, हमारी पुलिस थे उनको बचा लिया अब एंक्वेरी चल रही है इस फूल कि के लिखतकर रहा सब्रूकरू तेया है खुर खुर, तुर, तुर, उर अजय्क फाल ुर, थ४र, तुर, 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 जए रजय्क खुर, तुर, तुर, जवेर उराण सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें किस कि करांगे रिपोर्ट किस कि करांगे रिपोर्ट उन पच्चिस तीस लोगों की जिनोंने मिर के बाला समीर को यां तीन हजार लोगों की जो वहाँ ख़़े हुए तमाशा देख रहे थे चुप चाप या तुम साले मिल्दिया वाले बजाए इसके को उसको बचाने के लिए जाते पिक्चर बना रहे थे उसके पिट्टे की ता कि उसको साबुन तेल के साथ बेच सको अधे अपने मुनाफे के लिए चलो चैटोई तहीं चलानी जाओंगा मैं इन पुलिस वालों की रिपोर्ट कहां करें ऐसे चल रहे थे वहाँ पर जैसे जुलूस के साथ चल रहा हूँ तुम सारे के सारे कुनागार हो जिनों ने मारा वो भी कुनेकार और जो चुप चाप खड़े हुए थे वो भी कुनेकार साले कुनेकार किसके लिए आवाद उठाई थाई थी उसने किसके लिए आवाद उठाई थाई थी रश्मी सानी के लिए अपनी दे नहीं रश्री सादी का खून हुआ सब चुप वो उपर समीर अपनी मौत से लड़ रहा है सब चुप करको मैं मर जाओंगा सब चुप वो एक दिन तुम लोगों की भारी आएगी सब चुप कोई आवाज नहीं उठाएगा और मर जाओ के सारे के सारे हो है बात करते हैं रेपोर्ट नहीं लेखा ही करते हैं कि यह साब हमारे जीले में एक नए एरपोर्ट बनाने वाले हैं आपके दमाद से बोला सिमेंट सप्लाइ करने को इनको अरे आप भंडू तो इस पोर्गी साइडविशन से जाला हां थेंक्यू से मज़ा करा हूं मज़ा करा हां चट्डा साब आपके मलोत्रा की फाइल क्ल दिली से पार्टी हाई को आपके लाइए लाइए हलो हाजी हाँ गुड मॉनिंग श्रीवान जी एक मिनिट एक मिनिट वो मलोत्रा से चड़ावा लेना मत बुलना हाभी हाजी कही है अटक क्या हुआ होगा नहीं नहीं सब कुछ खतम हो गया हाँ अरे एक पड़ा है सभी रखन का कहना है कि हला बोलने का ये मतलब नहीं है कि किसी को मारना हला बोलने का मतलब है जिन्द के किलाब आवाज उछाना एक समीर खान को इन्होंने अस्पताल भेश दिया है लेकिन आप कई समीर खान खड़े हो गए है और इन सब का इक ही नारा है रश्मी साहनी को इंसाफ दो समीर खान ने सही बोला हमें आवाद उठानी चाहिए पिस्टल और बोल्या मैच क्यों नहीं हो रही है हला बोल आप पुसूर हमारा भी यह मिडिल क्लास वालों की प्राबलम है सब देख कर भी चुप रहते लेकिन अब बोलना पड़ेगा हम बोलेंगे बेचार ने सच बोला उसे इतना मारा हम उसके साथ हैं ये सब नहीं चलेगा रश्मी सारी को हम इंसाफ दिला के रहेंगे अगर हम इस तरह से चुप रहेंगे तो ये बड़े लोग हमारी यूँ ही बजाते रहें समीर खान इस रॉकिंग समीर खान मसता अदमी है तुभी हल्दा बोल ये वक्त है सवाल पूछो जवाब मांगो ये जानना हमारा अधिकार है राइट टो इंफोर्मेशन समीर खान ने रश्मी सानी को इंसाफ दिराने के लिए जो मुहीम शुरू की थी ये उसी का नतीज़ा है कि आज अदालते सुव मोटो यानि की खुद ही दोबारा इस केस को शुरू किया है समुझे मिस्टर गाइकवाड और मिस्टर नाकराजन ने जुट बूले पे मजबूर किया एसीपी राठोड को भी इन लोगों ने पैसों से खरीद लिया था मैंने वो पिस्टॉल जिससे खोन हुआ था और ओरिजिनल फारेंसिक रिपोर्ट जो इस पिस्टॉल से मैच करती है अदालत के सामने पेश कर दी समीर खान की दिन बदिन बढ़ती हुई पॉप्लरिटी का प्रतीक है ये धेर सारे फूल और ये अंगीनत लोग जो घिन रात यहां अस्पताल के बाहर खड़े होकर समीर खान की सेहत की दूआ करते हैं काम ना करते हैं रश्मी सहानी मडर केस को अदालत ने अपने अधिकार से फिर दुबारा खोल दिया है क्या आप मानती हैं कि इसमें समीर खान की बहुत बड़ी जीत है जी नहीं ये किसी एक व्यक्ती की जीत नहीं है ये आप सब की जीत है मीडिया की जीत है आवाम की जीत है और मुझे पूरा विश्वास है कि रश्मी सहानी को बहुत जल्द इंसाफ मिलेगा ओर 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 ACP Rathode DafaA 201 Guilty Sun intentional Kumar Dafa NA 920 Guilty Swami Premarkar Maharaj Dafa NA 920 Guilty Balwant Raik Kabra Dafa NA 921 Guilty Indrajit Chadda Dafa NA 201 Guilty शिवा नागराजन दफा 201, guilty रंपत्राव गाइक्वार्ड दफा 201, guilty आसकर नागराजन दफा 325, guilty हरीश गाइक्वार्ड दफा 302, guilty आप तो हीरो बनाओे चल अच्छावान साब से वह यह बाकी हैं खुश्वा बेटा इसका अधि चल बाई चल बाई चल बाई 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 कर दो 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 कर दो